कारव ओजो मोबाइल आपको दीता है लाइब स्ट्रीमिंग पीग पार्ट, इसपेर पार्ट, सौप प्रतीसद गारेंटी के साथ इको फ्रेंडली, इंफोर्स्ट्रॉक्चर, स्मार्ट टूल और एक्सपर्ट टीम आपकी वाहन की हर जरूरत को ध्यान रखती है गारग ओटो मोबाइल, इसपेर पार्ट और एसेसरी पर 20 प्रतीसद तक की छूट इसके अलावा प्री सर्विस डिसकाउंट कूपन, वो भी 90 दिनों तक बैद हमारा पता है चंद्रवंसी नगर मेंडूर, सीहोडी गिल्डी ज्यार्खन मोबाइल नमबर, सौट सुन्य सुन्य, चार नौ, आट आट पाच दो ती और, नौ आट तीन पाँच, नौ तीन आट पाच, साफ आट गाप्रखन के जमडार पंचाट में अस्थापित पुलिस पिकेट को हटाएं जाने का ग्रामिनों ने विरोध किया बुद्वार को पुलिस पिकेट को हटाए जाने की सूशना के बाद ग्रामिनों ने पटना बलहारा मुख्य मार्गु को जाम कर दिया और धर्णा पर बैट गया है जिससे गाडियों की लंबी कतार लग गई ग्रामिनों ने बताया कि पिकेट के बगल में सरकारी विद्याले है जिसमें जमडार पंचाट के लगभग 15 गाउं के चातर चातराएं पढ़ाई करते हैं पिकेट के रहने से सभी ग्राम वाश्यों के साथ विद्याले के चातर सिक्षक ततार राहागीर अपने आपको सुरक्षित महसूस करते थें लेकिन पिकेट बंद रहने से सभी लोग अपने आपको असुरक्षित महसूस कर रहे हैं ग्रामिनों ने अनुमंडल पुलिस प्रादिकारी खोरी महुआ था गावा थाना में लेके तावे दन देकर पुना पुलिस पिकेट बहाल करने की मांगी है गौर तलब है कि जमडार में वर्स 2004 में पुलिस पिकेट बहाल की गई थी लेकि 29 सितंबर 2024 को अचानक इस पिकेट से सभी पुलिस कर्मियों को किसी दूसरे अस्तान पर भेज दिया गया ग्रामिनों का कहना है कि जमडार पंचायत गावा प्रखंट से 15 किलोमेटर दूर सुदूर वर्ती जंगली इलाका है जंगली इलाका होने की कारण अव्यारती अपराधियों की छुपे रहनी में आसानी होती है जिससे पिकेट हटने से इस इलाकी में अपराधिक मामने बढ़ने की संभाना बढ़ जाएगी ग्रामिनों ने कहा कि 3 अक्टूबर तक पुना पिकेट को चालो नहीं किया गया तो हम लोग सभी ग्रामिन गिरिडी को डर्मा मुख्य मार्ग को जाम कर अनिश्चित कालिन धर्णा पर बैठ जाएगे महीं सड़क जाम की सुझना पर थाना प्रभारी मही चंडर अपने दलवल के साथ पहुँचे और ग्रामिनों को जल्द ही पुलिस पिकेट को पुना बहाल करने का आजवास अंदेने पर सड़क पर बैठे ग्रामिन अपने धर्णा को समाप्त कर दिया लगभग हमको याद है वो दिन जब यह गाओं ही नहीं इस रास्ते से गुजरने वाले लगभग पचास से सौ गाओं के लोग जो है इस रोड में दिन में नहीं गुजर पाते थे पुर्णता हमको लगता है कि 2004 में जब कुलिस पिकेट बहाल हुआ जमडार में तराई में पिहरा में बरमसिया में कई एक जगों पर तो गाओंवा के लोग जो है पूरे सुरक्षित महसूस करने लगे और आवागमन का जो रास्ता था वो खुल गया लोगों का बैपार का रास्ता खुला लोग सडक से जुड़े और लोगों का काम चलने लगा लेकिन अभी पुना जैसा कि पता चल पा रहा है यहां के ग्रामिनों से यहां के मुख्याजी से कि जो है यहां के पुलीस पिकेट को हटा दिया गया है पूर्णता उनको जो है वापस ले लिया गया है जो कि बहुत गलत हुआ है मैं आपको बतला रहा हूं कि जमडार जो है वो परखंड मुख्याले से लगभग 15 किलोमिटर की दूरी पर है थाना से जो है लगबग 15 किलोमेटर की दूरी पर है और ये जो छेतर है ये पूरा सुदरुवर्ती छेतर है और इसमें अगर पुलिस पिकेट नहीं दिया गया तो क्या था कि पुलिस पिकेट मिलने के बाद बहुत तरह का घटना था जो होना बंद हो गया था और हमको जहां एक सप्ता के अंदर पुर्णता पुलिस जमदार पुलिस पिकेट को जो है वो बहाल करवाये जाए अन्यथा यहां के लोगों के साथ मैं भी खड़ा हूँ और मैं भी आंदोलन को बाद दे होंगा